टिकट वितरण से नाराज कांग्रेसियों ने वरिष्ठ कांग्रेस नेता दिग्विजय सिंह और उनके बेटे जयवर्धन सिंह के खिलाफ कांग्रेस मुख्यालय में जमकर नारेबाजी की और दोनों के पुतले जलाए। टिकट बंटवारे को लेकर कांग्रेस में बात कपड़े फाड़ने तक तो पहले ही पहुंच चुकी थी, लेकिन अब कांग्रेस कार्यकर्ताओं को खुलकर दिग्विजय सिंह और उनके बेटे जयवर्धन सिंह की मुखालफत करना पड़ रहा है। पिछले दो दिनों से कांग्रेस मुख्यालय में दिग्विजय सिंह मुर्दाबाद के नारे कांग्रेसी लगा रहे हैं। कांग्रेस नेता दामोदर सिंह यादव ने कहा कि दिग्विजय सिंह अपने बेटे को बनाना चाहते हैं, जिसके चलते उन्होंने सिंधिया को पार्टी से निकालने पर मजबूर किया और अब वो हम जैसे लोगों को भी पार्टी छोड़ने पर मजबूर कर रहे हैं। राहुल गांधी कहते हैं जिसकी जितनी संख्या उसकी उतनी भागीदारी, मगर कांग्रेस उस फॉर्मूले पर काम नहीं कर रही है। भोपाल में कांग्रेस मुख्यालय पर तमाम कांग्रेस कार्यकर्ताओं और नेताओं ने एक सुर में दिग्विजय सिंह के खिलाफ मोर्चा खोला और दिग्विजय सिंह और जयवर्धन सिंह के पुतले जलाए। पुतले जलाने वाले नेताओं ने कहा कि निकम्मे बाप और नकारा बेटा कांग्रेस में आग लगा रहे हैं, इसलिए हम इनके पुतले जला रहे हैं। पीसीसी में लगे पोस्टर पर दिग्विजय सिंह के फोटो को जूते से पीटा गया। पीसीसी में लगे पोस्टर पर दिग्विजय सिंह के फोटो को जूते से पीटा गया और कीचड़ पोती गई। कांग्रेस संगठन प्रभारी राजीव सिंह के चैम्बर पहुंचे नाराज कांग्रेसियों ने जीतू पटवारी और के के मिश्रा की नेम प्लेट भी तोड़ दी।
मुर्दाबाद मुर्दाबाद दिग्गी राजा मुर्दाबाद। प्यार नहीं, kamalnath से प्यार नहीं। अरे कांग्रेस के दलालों को, कांग्रेस के दलालों को, कमल मुर्दाबाद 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 मुर्दाबाद।
आप देख रहे हैं dakhal news.